Cash flow from investing activities करेंगे ठीक हमने कल जो format किया था ध्यान है आपको हमने operating activities का format कर लिया था तो ये हम सबसे पहला जो portion है वो हमने operating activities का किया था जिसमें मैंने आपको क्या बताया था कि आप start करोगे net profit after tax से फिर उसमें tax, dividend और results तीनों को आप add करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमें actual में profit कितना हुआ था ठीक है यानि कि profit before taxes फिर आप उसमें दो तरह की items adjust करोगे एक वो item जो operating तो हैं बट non cash है non cash मतलब जिसमें cash का कोई transaction नहीं हुआ आपने सिरफ उसको अपने profit में से लेकिन minus किया है एसी कौन सी item थी जिसका कोई cash transaction नहीं हुई थी depreciation एक operating item है बट उसकी cash transaction नहीं हुई और या goodwill return off ठीक है कि जो हमने cash transaction नहीं की केवल हमने अपने profit में से उसको write off किया है एक तो हम non cash item को minus करेंगे और एक हम करेंगे ऐसे खर्चे को जो actual में खर्चा भी हुआ है cash का outflow भी हुआ है लेकिन उसकी classification operating activity नहीं है ठीक है यानि वो खर्चा operating के कारण नहीं हुआ business operation के कारण नहीं हुआ बलकि financing activity के कारण हुआ या investing activity के कारण हुआ ठीक है इसके बाद जो आपका आजाएगा वो आजाएगा आपका operating profit operating profit का मैंने concept आपको बताया था कि वो profit जो आपकी main business activity के कारण generate हुआ है यानि जिस काम को करने के लिए आपने business किया था उससे related खर्चों को minus करके जो profit आता है that is operating profit ठीक है unavoidable expenses of the business which can help in generating the revenue आपको बताया था जिसके कारण हमारी revenue पर असर पड़े उन खर्चों को हम operating expense कहते है और जो हमारी main revenue आई उसमें से समझ लो हमने operating expenses minus करने है एक direct method होता है direct method में तो सीधा हमें revenue दे रखी होती है उसमें से हम सिरफ छाट छाट के वो खर्चे minus कर देते हैं जो revenue nature के है operating nature के है और cash है लेकिन आपको करना indirect method तो हम ये उल्टा वाला method follow करते हैं क्योंकि जो public है आम जनता है उसको हमारे अंदर की जो figures है वो नहीं पता होती detail नहीं पता होती हमें summary पता होती है आम public को उसको एक balance sheet पता होती है final और एक income statement पता होती है अब उसको उसी में से पता लगाना होता है कि इसका अलग-अलग cash का flow कैसे हुआ तो rather accounts की detail में जाकर हम direct method से cash flow statement बनाएं आम तोर पर indirect method से cash flow statement बनाई जाती है जो publicly available information है उससे ठीक है तो हम वो format कर रहे थे अब हम इसका second part करेंगे cash flow from investing activities ठीक है यानि कि जब हमारा एक portion complete हो जाएगा तो यह हमारा portion B है ठीक है यह B portion है अब इसमें हमने क्या करना है हमें करना है कि हमारा cash जो investing activities है उसके कारण cash का आना जाना कैसे हुआ investing activities मैंने क्या बताया था आपको non current assets है ना current assets तो हमने operating activity में अज़स्ट कर ली यहां पर हम बात करेंगे non current assets की ठीक है और non current assets का आपको यह पता है कि हां जी आपको मैंने बताया कि जो non current assets होती है वो अगर increase हो गई increase होने का मतलब क्या कि last year आपके पास मान लो four lakh की assets थी इस साल आपको आपकी balance sheet शो कर रहे है कि आपके पास 6 lakh की asset है यानि कि asset की value increase हो गई building है furniture है plant and machinery है ठीक है या आपने कोई research and development आपने पढ़े है न fix assets के char head intangible tangibles ठीक है आपके कोई intangible asset पिछले साल थी नहीं अपकी बार बढ़ गई या पिछले साल कम value पर थी अपकी पर ज्यादा value पर हो गई इसका मतलब वो कैसे बढ़ी होगी आपकी कोई पौधा तो है नहीं है न कि अपने आप बढ़ गया होगा कैसे बढ़ी होगी आपने खरीदी होगी तब ही बड़ी होगी ना, खरीदी होगी का मतलब क्या है, आपने पैसे दी होगी, cash का outflow हुआ होगा, तब ही तो खरीदी गई ना, या आपने share सीशू कियोंगे बदले में, अगर share सीशू करके आपने वो asset खरीदी है, तो वो नीचे आपने note में दे रखी होगी, तो इसका म question silent है, या आप अगर real balance sheet भी किसी की देख रहे हो, नीचे कोई note नहीं गिवन, कि हमने ये share जो है, in consideration of building issue की है, इसका मतलब क्या है, कि building पैसे देकर खरीदी गई है, तो जब cash का outflow हुआ हो, तो आपको यहाँ पर include करना है, ठीक है, जनरल ही cash का outflow होकर ही assets खरीदी जाती है, समझ गए बात, तो आपने क्या करना है, cash, अच्छा वो asset मानलो कम हो गई हो, आपकी cash की asset की value, sorry, non current asset है, उसकी value कम हो गई, अब value दो ही कारणों से कम होती है, या तो depreciate हो गई value, है ना, non cash expense हो चुका, तो वो आपने operating activity में adjust कर दिया, ठीक है, फिर आपको मानलो एक asset है, जो आपको 30,000 की दिखाई दे रही है, पिछले साल, ठीक है, इस साल वो आपको दिख रही है कि वो 20,000 की रह गई, लेकिन आपने operating expense, अपने income statement में जाकर देखा, या नीचे आगर आप question solve कर रहे हैं, नीचे लिखा है depreciation charge on this asset, is rupees 10,000, value कम हो गई, आपने का 10,000 depreciation ड़ला है, तो natural बात है पिर तो value 20 ही रहनी थी 30 से घटकर, depreciation के equal value अगर minus हुई है, तो वो यहाँ पर आपने नहीं लेना, क्योंकि वो depreciation ऊपर adjust हो चुका है, है ना, लेकिन अगर वो value minus जादा हो गई है, इसका मतलब क्या है कि वो asset B की है, sale हुई है, समझ गए है, अब जैसे मान लो asset है हमारे पास कोई furniture है, पिछले साल 50,000 का था, ठीक है, अब की बार वो रह गया 45,000 का, नीचे लिखा है depreciation charge on furniture रूपी is 5000, तो आप क्या करोगे, 5000 का depreciation charge हो उसको आपने operating activities में adjust कर दिया, अब जो value वाकी की minus हुई तो आपने पता है, यह तो हो नहीं थी, तो आप उसको यहा हुआ भी है, बलकि लिखा की furniture value रूपी is 5000, वा सोल्ड रूपी is 5000, तो इसका मतलब आपके पास 5000 रूपे cash है, तो यानि कि आपने जब assets, non current assets, non current assets, current assets ऊपर हो चुके operating activities में, non current assets अगर आपकी value minus हुई है, it means कि आपने assets sale off की है, उनके ओपर अगर depreciation नहीं लगा, ठीक है, आप ध्यान रखो, sale होने में भी हो सकता loss हुआ हूँ, तो जितनी actually में आपके पास cash आया है, वो आपने यहाँ पर show करना है, ठीक है, तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो, cash payments to acquire, जैसे माल लो आपने, पहले करो आप add, suppose अगर आपने कोई sale की है, तो cash receives from disposal of assets, disposal मतलब assets को आपने dispose कर दिया, यानि बेच दिया, ठीक है, of non-current asset या उस current asset का, आपने non-current asset जो भी है, उसका नाम देना है, मैं यहाँ पर non-current asset एक general category कर दे रही हूँ, है ना, non-current में कुछ भी हो सकता ही, ठीक है, ऐसे आपने less करना है, ठीक है, क्या, cash used to acquire assets, acquire मतलब, acquire को क्या मतलब है, खरीदना, ठीक है, कौन सी asset, non-current, तो देखो, एक तरह से यह rule वही चल रहा है, जो हमने operating activities में किया है, क्या किया था हमने, add increase, sorry, add decrease in current assets, add decrease in current assets, तो देखो, add decrease, यहाँ पर भी disposal में decrease ही तो हो रहा है, तो यहाँ पर हम, समझे लो, add decrease in non-current asset कर ले है, हाँ, ठीक है, हमने operating activities में क्या कहा है, less, पर increase in current asset, उसमें यही कहाना, add decrease in current asset, less increase in current asset, तो यहाँ पर भी तो देखो, increase हुई, acquire हुई, तो इंक्रीज ही हुई न, तो यानि concept तो वही है, word change हो गए, कभी भी कोई asset बढ़ेगी, ठीक है, चाहे वो non-current assets बढ़ें, या current assets बढ़ें, current assets बढ़ें, तो operating activity में less हो गई, समझ गए, current assets बढ़ें, तो operating activities में less हो गई, और अगर non-current assets बढ़ें, तो वो investing activity में less हो गई, समझ गए, current assets घटी, घटने का मतलब क्या हमारे पास पैसा आया, cash आया, तो वो current asset है, तो operating activity में adjust हो गई, same चीज, अगर वो non-current asset है, घट गई है, और यहाँ पर आपने देखना है, घटने के बाद वो depreciation से ज़्यादा घटी है, तो वो यहाँ पर add हो गई, यानि concept दोनों में same चला, ठीक है, इसके अलावा, अगर आपने कोई investment की है, ठीक है, cash used to increase non-current investment, increase या acquire shares, जैसे इन्होंने लिखा cash payment to acquire shares, warrants और debt instruments of other enterprises, इसको हम क्या बोलते हैं, अगर हमने किसी दूसरी company के share खरी दे हैं, बिजनिस ने, एक बिजनिस ने दूसरी company के shares acquire की है, debentures acquire की है, warrant acquire की है, इसका मतलब इसने वहाँ पर investment की है, तो non-current investment, पैटा, एक current investment होती है, एक non-current investment होती है, तो non current investment को आप यहाँ पर adjust करोगे ठीक है अगर खरीदी है cash used to increase in non current investment या long term investment इसको कहते है या अगर हम detail में कर ले तो इसको हम shares, debentures और warrant पोलते हैं ठीक है तो यह cash used to increase non current investment हो गई add इसी का उल्टा हो गया आपने अगर दूसरी company के में investment का रखी दी आपने वो shares बेच दिये है ना, तो हम इसको क्या करेंगे cash from share बेच दिये तो जैसे cash from this investment इसको हम this investment कह सकते है हमने दूसरी company के shares बेच दिये है ना, जैसे इसमें लिखा cash received from disposal of shares warrants or debt instrument of other enterprise हाँ जी इसके बाद interest received in cash from loans and advances जैसे ये है आपने share वगएरा खरीदे तो वो non-current investment होगी इसी तरह से अब आपने मानलो किसी को loan and advance दिया है अभी अगर आपने किसी को देखो आपने अगर loan लिया है तब तो वो financing activity है ना, क्योंकि आपके पास पैसा आया, वो financing activity, liability increase non-current liability बढ़ी तो इसका मतलब financing activity लेकिन अगर आपने किसी को loan दिया है तो आपके पास claim है ना उसका, तो इत मींस ये, it's your asset asset है ना, अगर आपने loan दे रखा तो it is asset अब अगर ये non-current है यानि long term का आपने loan and advance दिया तो वो investing activity तो same short term होगा तो वो आपकी current investment वो operating में हाँ, वो operating में होगी या वो हमें उसका nature देखकर ना नीचे cash and cash equivalents होते है है ना, question में given होता है current investment is part of your आम तोर पर हम current investment को cash equivalent मानकर marketable securities मानते है ठीक है, वो depend करेगा आपने कैसी है तो cash from disinvestment हो गया है ना, यह तो investment होगी shares की, ऐसे अगर आपने आपको पता लगा आपकी non current assets में लिखा loan and advances तो आपने loan देखते ही हमेशा यह मत मानो की वो liability होती है liability side अगर loan लिखा है it means it is our liability वह किसी ने आपको loan दिया है अगर आपने loan लिया तो किसी ने दिया भी तो है ना है ना, आपके लिए वो liability है देने वाले के लिए वो क्या है asset, वो कहता ना, देखो मैंने इतने कि मेरा इतना पैसा market में बढ़ा है वो उसकी asset है तो अगर loan दिया हुआ asset sides का loan बढ़ गया तो इसका मतलब आपका पैसा use हुआ वो assets, कोई भी non-current asset बढ़ी तो इसका मतलब आपका पैसा use हो गया, आपके हां से पैसा गया, तो आपने less करना है ठीक है, अगर आपकी वो non-current investment घटी अब loan add advances मानलो पिछले साल 3 लाग थे, आपकी बार 2 लाग रह गया, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको किसी ने loan repay कर दिया है ना, तो पैसा आया होगा तो वो आपको इसमें add कर दा ठीक है, इसके अलावा एक चीज देखो, आप ध्यान करो कि मैंने non-operating incomes को adjust किया था ठीक है, non-operating income को मैंने operating activities में adjust कर दिया था, महां से हटा दिया था जैसे received from rent, received from interest, received from dividend इन तीनों को मैंने क्या किया था, operating activities से हटा दिया था, है ना, तो अब उसको यहां पर actually में तो हमें cash आया तो है ना, लेकिन वो उस portion का cash नहीं है, जिस portion का cash है वो वहां जाकर adjust करता है यानि आपने यहां पर add investing income लिखेंगे हम यहां पर, investing income क्या हो सकती है आपकी interest received tax received, oh sorry dividend received rent received, ज्यादा investing income हमारी यह होती है हमने अपनी कोई asset किराये पर दे रखी है rent पर दे रखी है तो rent receive हमारा जैसे कई बार होता है ना, shops अपनी वो कर देते हैं आगे थोड़ा सा portion किसी दूसरे को दे देते हैं, किराये पर लगाने के लिए जैसे payment traders को दे देते हैं इस type कमान लो, कुछ लोग ATM खुलवा लेते हैं अपनी shop के side में, तो ATM का उन्हें rent मिल रहा है ठीक है, subletting कर देते हैं तो वो सब rents आगे building हमने दे रखे रेंट पर हमने किसी को loan advance दे रखे हैं loan advance हमारी क्या asset है दे रखा है तो, उसके ओपर rent मिला, वो sorry interest मिला वो उसकी income, हमने shares and eventures खरीद रखे हैं उसके ओपर हमें dividend मिला तो वो हमारी income तो वो मैंने अब आपको confusion यह होगा कि आपने अभी तो operating में तो उसको adjust करके उसको add back less करवाया था वहाँ पर मैंने अगर less करवाया था वहाँ less सिरफ मैंने इस वज़े से करवाया था क्योंकि वो operating income नहीं थी वो actually मैं investing income थी तो मैं उसको वहाँ less कर चुकी हूँ तो यहाँ पर add समझ में आगई यह चीज़े clear है इसके बाद जो net amount आएगा that will be our investing income ठीक है एक इस में question arise होता है कि goodwill अगर minus होई है वो operating में हमने adjust कर लिया क्यों किया क्योंकि वो non cash खर्चा था ठीक है बच्चे यह सब चीज़ें आपके projects में जब आपके वायवा होंगे न वहाँ पर इस टाइप के questions पूछे जाते है अगर goodwill बढ़ गई तो क्या होगा वो investing होगी क्योंकि हमने किसी की goodwill purchase कर ली ठीक है goodwill purchase कर ली अगर goodwill increase हो गई है तो वो investing activity माएगी क्योंकि as per accounting standard 26 goodwill हम अपनी books में अपने आप से बढ़ा कर नहीं लिख सकते purchase की हुई goodwill को ही हम अपनी books में show कर सकते हैं और आपने देखा होगा shares and adventures का जब हमने chapter किया उसमें हमने goodwill को debit किया था issue of shares for purchase consideration other than cash में है ना purchase की थी वो हमने क्या कहता assets की value कम थी लेकिन फिर भी हम payment ज्यादा कर रहे थे क्यों कर रहे थे ज्यादा payment क्योंकि उस business की goodwill अच्छी थी ठीक है ना तभी तो हमने मानलो assets खरीदी दी 2 lakh की payment कर रहे हैं हम outside reliability और vendor को मिला कर हमने का जी हम तुमें 3 lakh रुपे देंगे हम 1 lakh रुप प्रेशा क्यों दे रहे हैं उस business की goodwill अच्छी है तो उसका मतब हमारी goodwill अच्छी है अगर हमने मानलो assets ज्यादा value की खरीद कर payment कम कर ले तो वो कम payment लेने को क्यों राजी हुआ क्योंकि हमारी goodwill अच्छी है उसकी कम में हमारे से तो हमें भी फायदा हो गया, वो capital reserve बन गया, है ना, अच्छा वो, उस case में तो क्या था, हमने issue of purchase consider other than cash किया था, इस तरह से अगर goodwill पढ़ी, फिर तो वो balance sheet का part, इसका cash flow statement का party नहीं बनेगी, बेटा, ध्यान रखो, वो ही items, cash flow statement में आएंगी, जिनके बदले में cash का outflow, या inflow होगा है, अगर cash use नहीं हुआ, transaction हो गई, हमने एक asset देकर दूसरी asset ले ली, या हमारी liability बढ़ गई, asset बढ़ गई, ठीक है, हाँ, तो नहीं होगा, लेकिन अगर हमारी cash asset घटी है, बढ़ी है साथ में, change हुई है, cash की position बढ़ी ही घटी है, तो ही आपको इस में include करता है, clear है यह चीजे है, तो यह हमारा इस तरह से हमने, आपको कुछ भी हो सकता है, किस चीज में, हाँ, हाँ, आउटफलो देखो न, आउटफलो होगा, जब हम asset को acquire करेंगे, तो हमारा, आउटफलो होगा, हमारे पास asset क्यों आएगी, हमारे यहां से cash दे है, आउटफलो भी हो सकता है, इनफलो भी हो सकता है, investing activities में वैसे देखना, ज़्यादा तर आउटफलो ही दिखाते हैं, क्योंकि हमारी assets भिक्ती भी है, मानलो, तो वो बहुत कम value की भिक्ती है, हमारा business थोड़ना इनका बेचने का, है ना, furniture आप मानलो, आपने किसी साल में furniture बेचा, तो natural बात हो, उस ही है, लेकिन अगर हमारा इसमें transaction जादा हो जाए, non-current investment में transaction जादा हो जाए, तो cash का positive भी आता है, बट मतलब जादा तर जो है, normally जो है, इसका negative answer होता है, ठीक है, तो अगर मानलो, आपका use आया, जादा cash minus जादा हुआ है, plus कम हुआ है, तो आप लिख दोगे net cash used in investing activities, अग आपके पांस cash आया जादा है, गया कम है, तो cash flow from investing activity, अगर minus answer है, तो bracket में लिख दोगे, क्योंकि आगे हमें फिर net करना है, पहले आपने operating का लिखा, outsider column में, है ना, फिर ऐसे ही आपने investing का लिखा, outsider column में, ठीक है, उधर positive है, इधर negative है, तो आपका net answer फिर positive हाजएगा, अगर positive बढ़ा है तो, वो जैसे math में चलते है, plus minus का वो system, वो ही है, ठीक है, चलिए, इसके बाद हम करेंगे, third portion करेंगे, questions भी करेंगे, cash from financing activities, है ना, तो जैसे non current investment का portion, investing activity का है, तो ऐसे non current equity and liabilities का portion, financing activities का है, समझ में आया, आपको balance sheet का format याद है ना, एक format होता है, shareholder fund, non current liabilities and current liabilities, current liabilities तो पूरी operating activities में adjust हो जाती है, non current liabilities और shareholder fund, उससे related कोई भी cash का outflow या inflow, adjust होगा financing activities में, ठीक है, तो एक बार इसको हम आपने हैं, कि हमें practical करवाने हैं, चलिए, अब हम बात करेंगे financing activities की, हाँ जी, financing activities क्या होंगी, ऐसी activities which are related to, which are related to shareholder funds and non current liabilities, ठीक है, अब जैसे मैंने non current investment में आपको क्या concept बताया, कि अगर non current investment बढ़ी, increase हुई, तो वो क्या है, non current investment अगर increase हुई, इसका मतलब हमारा cash use हुई, है न, और अगर हमारी non current investment घट गई है, और वो depreciation के बराबर नहीं घटी, उससे ज़्यादा घट गई है, तो इसका मतलब हमारा cash आया है, वो disposal हुआ है, same वो ही concept अब यहाँ पर उल्टा होकर चलेगा, अगर आपकी liability बढ़ गई है, debentures पिछले साल 3 लाग के थे, अपकी बार 4 लाग के हो गई, इसका मतलब क्या हुआ, बढ़ गई, इसका मतलब क्या हुआ बढ़ गई का, बताओ, ज्यादा payment करनी पड़ेगी, वो तो आगी की बात है, इस साल क्या हुआ, पिछले साल 3 लाग के debentures थे, अपकी बार 4 लाग क्यों के हilstय कि इ Vince आपके पास एक लाग कैश और आया एक टालना करते हैं आपका बैंक लोन था पिछले साल थाही लाग था अब की बार 2 1500 था आपकी अपने पही गिया यही कंसेट करण लाइबैयिटिऑ में चल राए करण लाइबलिटी में भी म्ीरी अधि Increase in current liability, less decrease in current liability, same add increase in non-current liability, less decrease in non-current liability, वोही चीज होगी न, बस फर्क क्या है यहाँ पर non-current liabilities और shareholder fund, shareholder funds में क्या होते हैं, share capital, reserves and surplus is हमारा operating profit का part होता है, उसके कारण कोई अलग से cash नहीं आता, वो तो हमारे operating profit में से ही रखा जाता न, इसलिए उसको यहाँ पर हम यह नहीं लिखेंगे, हम shareholder fund लिखेंगे, ठीक है, money received against share warrants अगर होगी, वैसे आपके question में नहीं होगी वो, 12th के level पर नहीं होती, अगर होती तो वो भी लिखते, अगर money pending against allotment अगर होता, तो वो भी हम लिख सकते थे, लेकिन वो सब आपके लिए नहीं है, और वो ज़्यादातर companies की balance sheet में होता भी नहीं है, अगर buy chance किसी कहा हो, तो cable पो format का part है, आपको मेरी एक तो share capital का increase decrease देखना है, share capital decrease नहीं होती है, आपको ये बात पता ही है, है न, buyback of shares अगर हो, तो अलग बात है, बट वो भी share capital decrease नहीं होगी, buyback भी होगा तो, तो share capital तो हमेशा increase ही होती है, preference share capital decrease होती है, पता है ये बात आपको, preference shares redeemable होते हैं, equity shares are non redeemable, they are never redeemed, but preference shares have to be redeemed after some time, तो preference shares के कारण तो आपकी हो सकती है, तो बेटा हमेशा आपने वो चीज न, नीचे notes to account में detail given होती है, तो इसलिए ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रुआती है, इसका न, question solve करने की भी अपनी trick है, किस trick से question solve करने, वो भी मैं आपको यहाँ करवाऊंगी, ठीक है, तो चलो, अब हमारा cash inflow क्यों हुआ, क्योंकि share capital बढ़ गई, या हमने loan and advances ले लिए, या हमने debentures issue कर दिए, है न, तो उसके कारण, या हमारी other कोई long term borrowing है, किसी भी तरह की, उसके कारण हमारी share capital बढ़ती है, sorry, financing activities में cash inflow होता है, cash outflow क्यों होगा, हमने अपने loans repay कर दिये, है न, हमने या फिर इनके कारण, हमने interest या dividend pay किया, अगर interest pay किया, तो भी loan का outflow होगा, और अगर हमने dividend pay किया, तो भी loan, sorry, cash का outflow होगा, तो उसके कारण आपने यहाँ पर show करने है, inflow किस कारण हुआ, inflow हुआ तो add करना है, outflow हुआ तो less करना है, इसके बाद उसी तरह से net आ जाएगा आपका, फिर हम तीनो activities का net cash निकालेंगे, कि total पूरे year में हमने कितना cash generate किया, या तो cash generate किया, या हमने use किया, इसके बाद उसका जो final stage होगी, वो फिर हम पूरी जब statement बनाएंगे, तो आपको समझ में आएगा, इस तरह से आपने जो है, तीनो activities का अलग-अलग segregation समझ लिया, इसके बाद हमें compiled cash flow statement बनाएंगे, ठीक है, चलिए,